कांग्रेस की सरकार में ऐसा लगता है जैसे राउंड राज चल रहा हो और जब से भाजपा की सरकार प्रदेश में यह जब से हमें लगा है आम जनता को यह लगा कि राम राज जा चुका है और जब से सिवुराज की सरकार है यह मतलब आप वाक्य महानिए कि मैं दिल से आत्म पूरे देश में नगार चुकी उन्होंने यहां पर सिखु का राज देख लिया और मामोदीव राज देख लिया मतलब वाक्य में देश के अंदर भाजपा की सरकार भोत विकास कर रही है आज हमारे यहां पर एक्सिडेंट होते थे रोड डेली पे आज फोर लेंड जो रोड बना भाजपा की देने बिल्कुल शिवराज जी के साथ हैं हम पुरी ताकस से और योजना होकार जो लाप की आप बात करें लाड़नी बेना में शायद साजापूर जिला सरुपता में पूरे मतलब देश में पूरा सरकार बनाएंगे भारती अंता बार्टे के नेते हो तो में शिवराज जी के नेते हो तो में अच्छी सीटे सब भी सीटे जितेंगे वो किसानों के बाद बहुत बड़ा धोका था कास तो सिवराज जी ने किया है मामा जी ने किया है यह अपना ड्रामा सेंटर बनाया रोड बनाया अस्पताल बनाया नर्मादा पाइपलाइन लाए लाली लक्समा योजना है इसके बाद में किसानों के ब्याज माप किये बीमा डला यह सब हुआ रेली का नजरा हम आपको बताएंगे अगर रेली आप खुद देखते तो उनकी बहुती कम संग्या रेली थी और रेली निकाल ले के बावचुद भी साजापूर नगर में प्रवेश निकरा हुआ हुआने वो आए और बहार के बहार दोपारा निकल गए प्रवेश धते प्रवेश अगर तो टी एक बहार के बहार के बताएंगे यजना चनाई जे वो आपको पूरू में भी दिगवे सिंग जी की सरकार देखी है जहांपर सडके नाम नहीं होती थी बिजली तो आती नहीं थी और इस प्रकार से सिवराय सिंग जी के सरकार ने इन सब प्रमुक्ष नमस्तान थी उससे मध्यवदेश को निजात दिलाई है तो आज भी जनता उन सब प्यारा हिंदोस्तान पर आज हमारी टीम आप पहुंची है शाजापूर सीट पर शाजापूर जिले की अगर बात करें तो तीन यहाँ पर विदान सबा सीटे हैं जिसमें से एक जो सुजाल पूर सीट है उस पर अभी बीजेपी का कबजा है जबकि दो सीटों पर कॉंग्रे किये जा रहे हैं और पिछली सरकारों में क्या-क्या कामकाज देखने को मिला है दोनों सरकारों में क्या-क्या कामकाज देखने को मिला है आए सिदे तोर पर यहाँ शाजापूर की जंता से ही बात करेंगे और जानेंगे इनका क्या कहना है इस पर नरेन यादव जी, क्या कहेंगे अभी जो पूरा महौल चल रहा है, सबसे बहुत ही मतलब इस लगता था जिसे कांगरेस की सरकार में ऐसा लगता था परदेस में बिल्कुल शिव मही चल रहा है पूरे परदेस में और किसी परकार की मा को बहन को बेटी को बुजर को दवाई में गोली में किसी भी चीज में कोई परेशानी नहीं आ रही है नितो इससे पेले मतलब भौस सारी परिशानिया थी और जससे मतलब भाच्पा की सरकार पदेश महीं है जब से वाक्य में लग रहा है कि हम रामराज जी की सरकार में जी रहे हैं जैसे पहले क्या परिशानिया आती थी आपको पेले परशानिया भोष सारी थी मतलब गरीबों के लिए ना तो कोई हस्पिडिल की विवस्ताई अच्छी थी ना कोई मतलब उनके लिए कोई गरीबी वाली कल्यानकारी कोई योजनाई थी ना उन 370 कभी हटी थी उसे कोई भुस सारे मुद्ये हैं जो मतलब भाच्पाने कभी भाच्पाने करें कांगरेस ने मुद्भो को कभी भी हल नहीं किया खाली घोषनाई घोषनाई करते थे धिःग वीजे सिंग जी अभी आत्रा में थे राहूल जी आये थे राहूल जी बार-बार कमल नाज जी से पूछ रहे थे क्यो कमल नाज जी बताई है हम मद्यपरदेश में कितने किलो मिटर चलें कितने किलो मीटर चले जो बंदा प्रदेश में और पूरे देश में भारत जोड़ो यातर All- aplic, उसे यह नीपटा है कि मध्ध प्रदेश में कितना किलो मीटर चला हूँ, कमलनाच जी को बता है, सुर्जेवाल जी बता है कि हम 380 किलो मीटर चलें सहाब, अब वो भी गंडिस सही है या गलत पता नहीं कितना किलो मीटर चलेंगे जो अब बिल्कुल रिटायर्मेंट पर आगे है उनको रिटायरी नहीं कर रहे हैं उनके बात प्रदेस में पूरे प्रदेस में और पूरे देस में नगार चुकी उन्होंने याँ पर सिवु का राज देख लिया और मामोदीव राज देख लिया मतलब वाक्ये में देश के पर देख लिया देख लिटायर्मे लुकी सरकार भूत विकास कर रही है आज हमारे यहांपे एक्शिडेंट होते ते रोड डेली पे आज फोर लेन जो रोड बना है भाजपगी देने था देख सुचह呢 किसी प्रगतिस सिल कारी के बारे में ने सोचा आज भाजपा ने हमें रोड दिया और बहुत सारी ऐसी चीजे जी जिनको योजना किना हुआ तो कम पड़ जाएगी योजना कम पड़ जाएगी इत्ती सारी योजना जनकल्यानकारी जो गरीब जनता उनके लिए हड़ी गई है विक्रम जी क्या कहेंगे अभी जो है यहां पर आचार सहीता लगने वाली है लेकिन उससे पहले अगर बात किरे जो योजना है यहां पर चलाई गई अलग-लग वर्गों के लिए उसका कितना खासा लाब यहां की जनता को देखने को मिला और क्या जनता इस बार दोबारा स फिर एक बार जो है यहां पर विश्वास जताना चाहेगी जो पिछले कारेकाल में यहां पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान जी की तरफ से योजना है लागो की गई यहां फिर कुछ और चाहती है यह बिलकुल शिवराजी के साथ हैं हम पुरी ताकस से और योज पिछला जो 2018 का चुनाव रहा था वो किसानों के मद्दे नजर रहा था कॉंग्रेस पार्टी ने कहा था राउल गांदी आये थे कि 1,2,3,4,5,7,8,9,10 करज माफ कर देंगे किसानों का और कहीं न कहीं एक अपार समर्थन भी मिला था सरकार भी बनाई थी कितनी मांगे जो आज पुना भार्टी अंता पार्टी सरकार पे जनता ने विश्वास के लिए तैयार बेठी है सभी योजनाओं का जमी इनके प्रधान मंद्री जो पूरू में रहा करते थे वो केते हैं आम एक रुपा बेशते हैं जनता तक 85 पेसा तो खताम हो जाता है 15 पेसे बोशता है लेकिन आज नरेंद मोधी की नेतरतों में शिवराजी की नेतरतों में एक क्लिक दबाते हैं पूरा पेसा योजनाओं जो लाभारती रहता है उसके खाते में जाते हैं कमल जी देखिए एक तरफ कमल का फूल है एक तरफ कमल नात भी है हमारे साथ कमल सिंग गुजर भी है क्या लग रहा है आपको चुनाब में क्या होगा इस बाद दो जाए तेरा जैसा परेडाम रहेगा वह सब और हमारा अरुंज ने इतने काम करें एक तो पोटेनिंग है उनने उनके कारेगाल में गल एसकूल बनाए उनने नमर्दा का पाने साजापूर में लाएए वह सरी योजनाओं का लाब मिला है हमें लेकिन यह निवदाया आपने कमल नात आएंगे पुरे परदेश में कमल का फूल सिवराज चिन जी चोहां नहीं आएंगे मामा जी किसानों के सरकार आई थी किसानों के ही मद्दे नजर चुब किसानों के रखे गे थे 10 जिंद में करश माफी होगी वह सब कहा जब to 15 मेने में गिर गई वह नहीं गिराया उनको वादे पूरे नहीं कर można by आख नहीं कर पाई जबी तो 15 मेने दुपड़ा रोड़ पे अपने आप चली गई इधर आये सीटी में सहर में नहीं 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 पड़ेगा उनको बोलने के लिए कुछ ही नहीं उनके पास बताए हो आके अच्छा कुछ खास प्रभावित नहीं कर पाए हो उसके लावा अभी जो योजना है चलाई जारी सरकार की सब शिवरासिंग जी के अच्छी योजना है अरुन जी भीमाओत हमारे विदायक वापत दोया तेरा जैसे बने और अच्छा मुम्मद से जितेंगे हो आपका क्या देवी सिंग राचपूत देवी सिंग जी हाथ में कुछ लगी है आपके क्या हो चोड़ वो अलकापूल का एक्सिडेंट हो गया था चलिए स्वास्त का द्यान रखिए सरकारे दोनों देखिये होंगी आपने लंबे समय यही रहते हैं हां मैं सहाजापूर के ही रहने वाल मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान है अभी वो भी लंबे समय से हैं क्या अंतर नजर आता हैं इन तिनों कमला जी सरकार में जो रहूल गांदी जी ने वो दो लाग का करजे का कहा था वो किसानों के बाद बहुत बड़ा धोका था उसमें किसान डिफालतर हुआ है और किसानों के करजे मापनी हुए हैं और दिगविजे सिंग जी और रहूल जी ने बोला था कि हम दस दिन में मुख्यमंत्री बदल देंगे वो इसा नहीं कर पाएं फिर उनके ही पारिटी के जोतिराज सिंधिया भारती जनता पारिटीम आए और उनकी सरकार कमलनात की गिराई और फिर स्वच सिवराज सिंग के सरकार बनाई अब वो तो दोबारा से तैयारी में हैं तीन दिन पहले आये तो थे यहां पर रैली करने के लिए रैली करने आये थे वो पोलाय कला में और दुपाड़ा निकल गए शाजापूर में नहीं आये और यहां पर साजापूर में आते तो यहां पर हमारे जो समाज के बहुमुल्ड लोग है वो प्रस्न उठाते उनसे इसलिए वो काला पीपल में आये और वहीं से निकल गए हां हमारी विदान समा में नहीं आये शाजापूर पोलाय कला में आये थे वो यहां नहीं आये शाजापूर में यहां क्यों नहीं यहां तो भी कॉंग्रेस के विदायक है फिर भी यहां नहीं आना हुआ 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 गुरूब बाजी के बजहेसे नहीं आ सकेामा गीस ने लाइति है इसके बाद ने किसानों के भी माप rea ना ये सब बस जायों धर्य जुशि जी इस चुनाम में किसकी वीजे निश? भारती जंदा पार्टी की सरकार बनेगी और शाजापुर विधान समा में भी कमल खिलेगा लेकिन शाजापुर जिले की अगर बात करूँ तो यहाँ पर तो तीन दिन पहले एक रैली का आयोजन किया गया कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से कमल ना अधिक विए सिंग केंदर से भी राहूल गांदी उसमें पहुंचे देगे रैली चाये कितनी भी कर ले वो और रैली का नजरा हम आपको बताएंगे का कर रैली आप खुद देखते तो उनकी बहुती कम संग्या रैली थी और रैली निकाल लेकर बावजुद भी साज किसान बोल चेतर है किसानों से जो वादे के थे दोजार एठार में कमलाज जी ने और राहूल गांदी भी उस समय आये थे तो वो कितने वादे पूरे हुए हैं डेड़ साल सरकार ये आपको सारा जवाब किसान देंगे किसानों को जो जो वादे किये थे ना तो हुआ करजा माफ हुआ किसानों के एक भी काम नहीं हुए है इसलिए किसानों नाराज हैं सारे और किसानों दूसरी बार जब सरकार बनाई है तो बीजेपी की सरकार को पक्षित दिया है अभी तिन दिन पहले फिर से वो किसानों की बात कर रहे थे यहाँ पर मंच से कमलाजी करते हैं लेकिन द्रहातलाबुता कि जो काम करने जी किसानों के हित्में वह बिल्गूल नहीं कर पाते हैं मामा जी नहीं जो जोजना चलाई है मैं करहा हूं एस सब्सक्राइब करती है और उसका किर्यान भी करती है आज हम योजनाओं की बात करते हैं लाडली लक्षमी योजना है आज देख लिए स्वास्त की सेवाओं के चेत्र में हम काम करेंगे लेकिन जैसे मैं कमलना जी की एक तरफ बात कर रहा हूं तो उनके साथ पूर्व जो मुख्यमंत्री है दिगविजे सिंग वो भी उनके साथ उस समय मंच पर थे और कईना कई वो भी पुश कर रहे हैं कि इस बार सरकार बन जाए कोंग्रेस जैके यह तो साब जाएर है वो पूस जारु करते हैं लेकि जब चुनाओ कर सहमे हम आता है तो एक दूसें को कशनव है चोड़ते है और हमना देखा भी है預 व्धान सब्स्रफ पינו से हम 약टी उड़ी और हम अभी운 देखते हैं कई कारी मद्ध्यप्रदेश की सरकार बनेगा। इस बार मद्ध्यप्रदेश की सरकार बनेगा। जनता ने पूरू में भी दिगविय सिंग जी की सरकार देखी है, जहाँ पर सड़के नाम नहीं होती थी, बिजली तो आती नहीं थी, और इस प्रकार से सिवराय सिंग जी की सरकार ने, इन सब जो प्रमुक समस्या थी उससे मद्यविदेश को निजात दिला ही है, तो आज भ काम जो पिछली 2018 में जब सरकार बनी, वादे किये थे, डेट साल में, क्या काम कांग्रेस ने पूरे किये और उसके बाद जब यहाँ पर बदलाव हुआ, और सरकार दूसरी बनी, शिवराय सिंग चोहान जी के देख्षता में, तो क्या काम हुए लोगों? देखिए, कांग्रेस की जो सरकार बनी, किसानों का करजा माफ के नाम पे बनी थी, किसानों ने खुब वोट दिये थे उनको, तो किसानों का करजा बिल्कुल डेट साल तक, हटरा महिने तक कोई माफ नहीं हुआ, इसलिए उनके सरकार, उनके इसांतिनों, उनने गिरा दी उसी विशे पे किसानों का जो धोका दे रहे हैं जिस प्रकार से कंग्रेस सरकार तो किसानों का करजा माफ नहीं कुआ उसके बाद जिस प्रकार से सिवराज जी की सरकार ने वापस पुना आकर और विकास काम कियें तो आज मद्यपदेश के हर वेक्ति यही चाहरा है कि हमको म अध्यप्रदेश में वापस भारती इंताबार्टी की सरकारी चाहिए।